नमस्कार, VS Kitchen में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही tasty healthy sandwich की रेसिपी। ये हम थोड़ा सा different स्टाइल बनाएंगे और आप इसे breakfast में या बच्चों को lunch में, इवनिंग स्नैक्स में किसी भी टाइम दे सकते हैं और बना सकते हैं। फटाफट बन के रेडी हो जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने पैन ले लिया है और उसमें डाल रही हूँ मैं एक टेबल स्पून बटर। आप चाहे तो यहाँ पे देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं, oil भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए बटर हो गया हमारा मेल्ट। तो इसमें मैं डाल रही हूँ प्याज। यहाँ पे मैंने एक छोटा प्याज लिया है काट के। गैस की फ्लेम को आप स्लो रखें क्योंकि जो ये बटर है नहीं तो ये जल जाएगा। तो लीजिए प्याज हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ सब्जियाँ जो हमने इसमें डालनी है। अगर आप जो भी सब्ज़ी अच्छी लगे वो डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ कैप्सिकम, हरी शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, और थोड़ी सी मैं ले रही हूँ गाजर, और इनको हम प्याज के साथ इस तरह से भून लेंगे हल्का सा दो मिनट तक। और इसमें हम थोड़ा सा करेंगे नमक ऐड। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा इसमें। तो लीजिए इनको हम अच्छे से मिक्स करके तेल में भून लेंगे बटर में। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और प्लीज़ साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपके पास मेरी रोज़ आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे और आप उसे देख पाएँ। तो यहाँ पे सब्जियाँ हमारी जो है सॉफ्ट हो गई हैं। तो उसमें मैंने एक कप डाल दिया पानी और ऊपर से मैं जो हमारा नूडल के साथ मसाला आता है वो डाल दिया है। और इसको हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स और इस पानी को हम उबाल लेंगे। जो सब्जियां हैं और ये पानी है इसमें अच्छे से एक उबाल आ जाए, जैसे कि उबाल आ गया है दो मिनट में। तो हम ये नूडल इसमें डाल देंगे तोड़ के और इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे हम नूडल बनाते हैं उस तरह से ये हमारा बिल्कुल रेडी हो जाएगा दो मिनट में। आप इसे ढक के छोड़ दें। इसमें बस पानी नहीं रहना चाहिए। हमने जो ड्राई नूडल बनाने हैं बिल्कुल ग्रेवी वाले नहीं होने चाहिए। तो लीजिए हमारे दो मिनट में जो नूडल हैं बन के बिल्कुल रेडी हो गए। तो गैस की फ्लेम बंद कर देंगे, हम इसे साइड में उतार के रख देंगे। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ तवा और तवे पे हम रखेंगे ये bread की slice. यहाँ पे मैं वाइट bread ले रही हूँ, अगर आप चाहें तो ब्राउन bread भी ले सकते हैं। तो bread को हम बिना घी बिना तेल के इस तरह से रोस्ट कर लेंगे, सेक लेंगे। बस हल्का सा ब्राउन करना है हमने, हल्की आंच पे हम इसे सेक लेंगे। देखिए इस तरह से बस ये हमारे bread हमने सेक लिया। अब हम इन्हें उतार लेंगे। तो अब हम करते हैं आगे की तैयारी। तो लीजिए ये लिया है मैंने यहाँ पे प्लेन मेयोनीज़।
तो इसको हम bread की slice पे इस तरह से फैला लेंगे। और आप एक बार ये रेसिपी बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत ही फटाफट और बहुत ही tasty रेसिपी बन के रेडी होगी। तो लीजिए यहाँ पे ये ऑप्शनल है, अगर आप टोमेटो केचप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, वरना सिर्फ मेयोनीज़ भी डाल सकते हैं और आप इसकी जगह ग्रीन चटनी भी डाल सकते हैं। तो लीजिए दोनों सॉस जो है मैंने इस पर bread पे लगा दी हैं। तो अब हम इस पर डालेंगे जो हमने नूडल रेडी किए थे, इनको हम अच्छे से bread slice पे अच्छी तरह फैला लेंगे। इस तरह से पूरा इसको कवर कर लें आप। और इसी तरह हम दूसरी bread slice पे भी ये नूडल हमारे फैला लेंगे, इस तरह से लगा देंगे ऊपर। एक बार ये रेसिपी बनाई के देख बना के देखिएगा, बच्चे बहुत खुश होकर खाएंगे। तो ऊपर से मैं इस पर रख रही हूँ cheese slice. अगर आप cheese slice नहीं रखना चाहते तो mozzarella cheese भी रख सकते हैं, या आप इसकी जगह पनीर भी रख सकते हैं, पर मैं ये cheese slice वाला बना रही हूँ तो इसलिए इस तरह से हमने उस bread के ऊपर रख दिया है। तो अब हम इसे ऊपर से डाल दिया है चिली फ्लेक्स। और यहाँ पे पैन में ले रही हूँ मैं बटर एक टेबलस्पून, और बटर हमारा हो गया मेल्ट। तो यहाँ पे हम बटर मेल्ट हो जाने के बाद गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे और जो हमने bread रेडी किया था वो इसके अंदर रख देंगे और हम इसे ढक के cheese के मेल्ट होने तक सेक लेंगे। तो देखिए यहाँ पे दो मिनट में जो cheese हमारा है मेल्ट हो गया अच्छे से। अभी हमारा जो cheese slice नूडल bread है बिल्कुल रेडी हो गया है। हम इसे बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए कितना yummy delicious हमारा ये noodle cheese slice bread ready हो गया है। अगर आपको रेसिपी आज की अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लीज़ अपने कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो कल फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।